स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि 29 और 31 का जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल हो चुका है, जो कि ग्यारह और बारह को होगा, ठीक है ना। नियमित समय अनुसार जैसे कि इस बार था 29 और 31 में, उसी हिसाब से होगा, ठीक है ना। फर्स्ट पाली का फर्स्ट पाली में और सेकेंड पाली का सेकेंड पाली में, आपको पता होगा। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ अभी आप लोगों को से क्या है पेपर नंबर सेवन बता रहा हूँ, ठीक है। तो सेवन का कमेंट भी आया हुआ था, तो मैं जैसा कि इसमें जो भी होगा सवाल से रिलेटेड इसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे, परंतु अभी जो है बस रिटर्न वाला है ना। तो सांख्यिकी की परिभाषा दीजिए तथा उसके क्षेत्र व सीमाओं की विवेचना कीजिए, ये है आपका फर्स्ट सवाल। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि सांख्यिकी क्या है ना, उसके बारे में बहुत से जैसे कि अर्थशास्त्री होते हैं उसी तरह से लिखा हुआ होंगे। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है। तो सांख्यिकी अंग्रेजी स्टैटिक्स शब्द का रूपांतर है, है ना। स्टैटिक्स लैटिन भाषा के स्टैटिक्स शब्द जिसका अर्थ राज्य होता है से विकसित प्रतीत होता है। जैसा कि आप लोगों ने पिछले बार एग्जाम दिए होइएगा तो सांख्यिकी के बारे में पढ़े होइएगा जरूर, ठीक है ना। वर्तमान समय में सांख्यिकी मानवीय विज्ञान तथा परिमाणात्मक विश्लेषण के रूप में विकसित है। एक तरफ जहां सीमित या संकुचित अर्थों में सांख्यिकी का प्रयोग परिमाणात्मक आंकड़ों के रूप में किया जाता है, वहीं दूसरी ओर व्यापक अर्थों में सांख्यिकी का प्रयोग परिमाणात्मक विश्लेषण संबंधी विधियों व सिद्धांतों के लिए किया जाता है। परिभाषा क्या है? तो विभिन्न विद्वानों ने इनकी परिभाषा निम्न प्रकार से की है। प्रोफेसर कानर के अनुसार समंक उचित रीति से वर्गीकरण का सारणीयन की हुई तथा उनके प्राप्त अन्य द्वितीयक समंकों जैसे कि प्रतिशत का माध्य आदि को कहते हैं, ठीक है ना। प्रतिशत भी पढ़ेंगे पर, और माध्य भी पढ़ेंगे, जो भी होगा। तो देखते हैं क्या क्या परिभाषा है। प्रोफेसर वाडले के अनुसार क्या है, समंक अनुसार अनुदान के किसी विभाग में संख्यात्मक वितरण है जिन्हें एक दूसरे से संबंधित रूप में प्रस्तुत किया जाता है। अगला है प्रोफेसर वेस्टर के अनुसार तो समांक किसी राज्य में व्यक्ति की दशा से संबंधित वर्गीकृत तथ्य है, विशेषतः वे तथ्य जिन्हें संस्थाओं के रूप में या किसी वर्गीकृत रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है। अगला जो है वह है लाविट के अनुसार सांख्यिकी वह विज्ञान है जो किन्हीं दशाओं का व्याख्या, विवरण तथा तुलना के लिए अंकित तथ्यों का संकलन तथा सारणीयन का कार्य करता है। डॉक्टर ए एल बाउले इन्होंने सांख्यिकी के निम्न तीन परिभाषा दी है। पहला, सांख्यिकी गणना का विज्ञान है। क्या है? गणना का। सांख्यिकी को उचित रूप से माध्य माध्यों का विज्ञान कहा जाता है। उसके बाद है सांख्यिकी के सामाजिक अवस्थाओं के समग्र रूप में सभी दृष्टिकोण के मापने का विज्ञान है। सिंपल सा फंडा इसका सांख्यिकी का आपको ध्यान में रखना है कि सांख्यिकी को जो है वो माध्य है, मतलब नॉर्मल जो होता है, बीच वाला एवरेज जो होता है वही है, ठीक है ना। तो अगला जो है डॉक्टर बावले द्वारा दी गई तीनों परिभाषा अमूर्त व अस्पष्ट है, मतलब पूरी तरह से बड़े बड़े नहीं है उनके जो बात है, देख रहे हैं ना सांख्यिकी गणना के विज्ञान है, मतलब पूरा नहीं बोले, तो इसलिए ये अमूर्त व अस्पष्ट है ना। डॉक्टर ए लेस्ट वा-, वाडिंगटन सांख्यिकी अनुमानों का व संभावितों का विज्ञान है, ठीक है। और ये अनुमान है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया हूँ कि अर्थशास्त्री में जो भी है, जैसे कि आप आ, आगे का फ्यूचर देखना देखना चाह रहे हैं आप, तो आगे का फ्यूचर कैसे पता चलेगा, अनुमान लगा करके ही चलेगा ना, तो वही है economics. क्योंकि अगर आप अगर अच्छे नॉलेज वाले हैं तो आपका जो अंदाज़ा होगा वो बहुत ही करेक्ट होगा, इसलिए वही अर्थशास्त्र है और उसी हिसाब से देश आगे बढ़ता है, आप भी आगे बढ़ते हैं, सभी आगे बढ़ता है, ठीक है ना। इसलिए नॉलेज जरूरी है, ज्ञान शिक्षा जरूरी है ना, जैसा कि आप लोग भी जानते होंगे। इस प्रकार श्री वाडिंगटन ने सांख्यिकी के अनुमान व संभावितों के विज्ञान के रूप में स्वीकार किया है ना। कार्मेल के शब्दों में क्या है, सांख्यिकी उन तथ्यों का संकलन, प्रस्तुतिकरण, वर्णन एवं विश्लेषण से संबंधित है जिसकी संख्यात्मक माप हो सकती है, है ना। अगला जो है वह है सर्वश्री शुक्ला और सहाया। सांख्यिकी एक विज्ञान है और कला है जो सामाजिक सारणीय प्रस्तुतिकरण, संबंध स्थापन, निर्वाचन तथा पूर्वानुमान से संबंधित रखती है ताकि पूर्व निर्धारित उद्देश्यों को पूर्ति हो सके। बता दिए ना कि पूर्व निर्धारित, पहले से ही निर्धारित है, ऐसा उद्देश्य आप पूरा कर सकते हैं। ये कौन कर सकता है? कोई अच्छे बड़े व्यक्ति जो सर्वकला मतलब पूरी तरह से नहीं मगर बहुत तरह से वो संपन्न हो शिक्षा में, सभी चीज़ में हमें, ठीक है ना। जैसे कि आप लोग भी अनुमान अगर लगाते हैं, अगर पढ़े अच्छे से तो आपका अनुमान कहीं ना कहीं नब्बे परसेंट तक सही जाता है ना। तो सर्वश्री शुक्ला और सहाय की परिभाषा सांख्यिकी की धारणा को पर्याप्त सीमा तक स्पष्ट कर देती है। देखिए इसने लगभग पूरी बातों को निचोड़ कर लिया है, इसलिए इनकी जो है जो परिभाषा वो लगभग पूरी कर देती है, ठीक है ना। तो सांख्यिकी का क्षेत्र व सांख्यिकी का विषय सामग्री क्या है, तो इन्हें इसे निम्न दो भागों में बांटा जा सकता है, सांख्यिकी विधियाँ और व्यवहारिक सांख्यिकी। हाँ, सांख्यिकी विधियाँ यानी कि जो मैथमेटिक्स है सो, और व्यवहारिक तरह से भी इसको हम बांट सकते हैं। पहला सांख्यिकी विधियाँ क्या है, तो संकेतों के संकलन, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण आदि में प्रस्तुत विधियों का अध्ययन किया जाता है। प्रमुख सांख्यिकी विधियाँ निम्न है। समंकों का संकलन, ठीक है ना, समंकों का इसमें क्या होगा, संकलन होगा। किसी भी सांख्यिकी का अनुसंधान में प्रमुख तथा सबसे महत्वपूर्ण कार्य समंकों का संकलन है। यह संकलन विधि विभिन्न विधियों के अनुसार सुविधा अनुसार किया जाता है। समंकों का प्रस्तुतिकरण क्या है, तो संकलित समंकों को प्रस्तु प्रस्तुत करना एक महत्वपूर्ण कार्य है। इसके लिए वर्गीकरण, सारणीय, बिंदु रेखीय प्रदर्शन आदि के अनेक विधियों को सम, समस्या के स्वरूप के अनुसार प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। समंकों का विश्लेषण, समंकों के व्यवस्थित एवं उपयुक्त प्रदर्शन के पश्चात अनेक सांख्यिकी विधियों के प्रयोग द्वारा उनका आवश्यकता अनुसार विश्लेषण किया जाता है। इन रीतियों को औसत अप, अप, अपकिरण, विषमता, असंबंध, सु, सूचकांक, श्रेणी विश्लेषण आदि प्रमुख है। देखिए ये सब क्या है, ये सब एक चिन्ह है। जैसे कि अब औसत बोल दिए तो औसत क्या है, एक शॉर्टकट है, इसका जो डिफिनीशन होगा वो अलग होगा। तो समांग क्या है कि मतलब शॉर्टकट जो भी बातें हैं उसका है, संकेत है, जो भी है, माध्य जैसे हो गया तो उसमें क्या होगा, संकेत होगा, परंतु माध्य का मीनिंग तो और कुछ और होता है। इसी तरह से है ना। समांकों का निर्वचन, विश्लेषण से प्राप्त परिणामों के पश्चात निर्वचन की क्रिया संपादित की जाती है। निर्वचन से प्राप्त निष्कर्षों का विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। व्यवहारिक सांख्यिकी, व्यवहारिक सांख्यिकी क्या है, तो व्यवहारिक सांख्यिकी विधियों के प्रयोग द्वारा प्राप्त निष्कर्षों के विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग के विषयों में अध्ययन निम्न प्रकार से किया जाता है। वर्णात्मक व्यवहारिक क्या है, इसमें विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित संकलित समंकों का अध्ययन किया जाता है। यह मुख्यतः विवरणात्मक होते हैं तथा अनेक महत्वपूर्ण सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक निर्णयों के आधार पर होते हैं, जैसे जनसंख्या समंक, राष्ट्रीय आय संबंधी समंक। अब देखिए हम लोग पता करते हैं सांख्यिकी के उपयोग और महत्व क्या है। तो देखिए जो भी होगा फ्यूचर, इन फ्यूचर, उस पर हम लोग जो भी बात करेंगे वो सब सांख्यिकी के महत्व में आएगा। इसलिए आपको क्या करना है कि पॉइंट बाय पॉइंट को ध्यान में रखना है। मैं जो बता रहा हूँ बस उसको सुनते रहना है, समझते रहना है, और आप भी स्वतः पढ़ भी सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में लिखना है, इतनी चीज़ों को रटा नहीं जा सकता है ना। तो नियोजित सामाजिक परिवर्तनों, सामाजिक सर्वेक्षणों अथवा अन्य क्षेत्रों से सांख्यिकी की उपयोगिता अथवा महत्व को निम्न आधार पर सरलता से समझा जा सकता है। पहला, प्रशासनिक दृष्टि से उसको समझते हैं अभी, ठीक है ना। सांख्यिकी तथ्यों के अभाव में प्रशासन अपनी नीतियों व कार्यक्रम को सफलतापूर्वक क्रियान्वित नहीं कर सकता। योजनाओं की रूपरेखा तय करने के लिए, कर नीति निर्धारण के लिए, उपलब्ध साधनों के अनुसार देश का विकास करने के लिए विविध प्रकार के कानूनों का निर्माण व उन पर जनमत जानने के लिए, आयात निर्यात निधि नीति निर्धारित करने के लिए, सरकारी स्तर पर अनैतिक प्रवृत्तियों को दूर करने के लिए, रोजगार व उत्पादन का उच्च स्तर प्राप्त करने के लिए आदि अनेक क्षेत्रों में प्रशासन को सांख्यिकी आंकड़ों की मदद लेनी चाहिए। बात समझ पा रहे हैं? इतने चीजों में किसकी जरूरत होती है, सांख्यिकी की, यानी अनुमान का। अनुमान अगर नहीं लगा करके काम करते हैं, एवरेज निकाल करके आप काम नहीं करते हैं, तो क्या होगा, कहीं कुछ हो जाएगा, कहीं कुछ हो जाएगा। इसलिए आपको क्या करना है, इसकी मदद लेना है। सच तो यह है कि सांख्यिकी के अभाव में प्रशासन द्वारा किसी भी क्षेत्र में नियोजन करना संभव नहीं है। संभवतः इसलिए कहा जा सकता है सांख्यिकी के अभाव में नियोजन पर पतवार और दिशा सूचक यंत्र रहित जलयान के समान है। बात समझ पा रहे हैं इसका? हाँ, तो अगला जो है बैंक, बीमा कंपनी और रेलवे प्रशासन की दृष्टि से क्या है यह, है ना।
तो बैंक, बीमा कंपनियाँ और रेलवे प्रशासन पिछले अनुभव के आधार पर जो सांख्यिकी का अध्ययन से प्राप्त होता है, अपनी नीतियों को उचित परिवर्तन करके अपने कार्य के सफलतापूर्वक संपादित करते हैं। उदाहरण के लिए बीमा कंपनी का मृत्यु तालिकाओं का प्रयोग वह पिछले सांख्यिकी का अनुभव के आधार पर यह निर्धारित करती है कि आगे प्रीमियम की दर क्या रखी जाए। जैसे कि आप लोगों को देता है दस प्रतिशत, ग्यारह, बारह, यहाँ तक देते हैं प्रीमियम, यानी कि उसका जो रेट है वो देते हैं। तो इसका क्या मतलब है कि वो हिसाब जोड़ करके रख चुका है, आपको कहीं भी किसी भी तरह से हाँ लाभ नहीं होने वाला है। अगर लाभ हो रहा है तो थोड़ा बहुत हो रहा है। लाभ ये है कि हाँ आपका प्रीमियम जो अगर बैंक से एलआईसी करवाए हुए हैं तो आपका लाइफ इंश्योरेंस है, इसलिए वो फायदे हैं, बाकी कुछ भी फायदे इसमें नहीं रहता है, है ना, क्योंकि हिसाब जोड़ा हुआ रहता है, है ना। इसी प्रकार बैंक और रेलवे प्रशासन भी अपने से संबंधित बातों को तय करती है। बैंक भी उसी प्रकार से तीन प्रतिशत से पाँच प्रतिशत तक ले ब्याज देते हैं, है ना, साल में। और ये तीन से पाँच प्रतिशत पता है आपको क्या होता है? महँगाई बढ़ जाता है। क्या बढ़ जाता है? महँगाई, जो कि आरबीआई और मतलब संगठन जो मिल करके महँगाई को नियंत्रित करती है, वो क्या कर देती है, महँगाई को जो उतना बढ़ता है उसी हिसाब से आपको ब्याज बैंक में देती है, जबकि बैंक ब्याज नहीं देती है, ना के बराबर। बात समझ पा रहे हैं? तो परंतु गांव घर में जो पता होता है कि बैंक ब्याज देती है, ऐसी कोई बात नहीं है, बैंक ब्याज नहीं देती है। वो आपके पैसा जिसका कीमत घट रहा है उसको थोड़ा सा इम्प्रूव कर रहा है, यानी कि इक्वल कर रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं शिक्षा और मनोविज्ञान की दृष्टि से क्या है। तो विद्यार्थियों की रुचि, बुद्धि, योग्यता, परीक्षा प्रणाली में सुधार आदि मामलों को सांख्यिकी की रीति द्वारा मापा जा सकता है और सफल समाधान ढूंढे जा सकते हैं। कुशल प्रबंध प्रबंध की दृष्टि से ये क्या है? तो प्रत्येक संस्था में चाहे वह कारखाना हो या कृषि फर्म को उत्तम और उत्तम व कुशल प्रबंधक बनाए रखने के लिए नई नई नीतियां अपनाई जाती है और नीतियां का सफलता की जांच सांख्यिकी आंकड़ों के द्वारा ही की जाती है। व्यापार और उद्योग में सफलता की दृष्टि से तो बॉडिंगटन महोदय का कहना है कि सफल व्यापारी वह है जिनका अनुमान यथार्थ के पर्याप्त निकट हो, यानी कि जो जो रियलिटी है उसी के निकट अगर उसका अनुमान है वही सफल व्यापारी है और वही सब सफल है जो अनुमान लगा ले और उसके निकट पहुंच जाए, वही सही में वास्तव में वही व्यापारी है, चाहे कोई भी हो, ठीक है। सांख्यिकी सफल व्यापार का कुंजी है, क्या है कुंजी? ताला जो होता है ना वही है चाबी, ठीक। द्रव्य की क्रय शक्ति, उत्पादन की मांग के साथ संतुलन, लाभ हानि, स्टॉक तथा अन्य अनेक विषयों में व्यापारी और उद्योगपति के संबंधित संख्यात्मक ज्ञान आवश्यक है। वैज्ञानिक प्रबंध जिसका प्रमुख उद्देश्य कम से कम लागत पर अधिकाधिक उत्पादन प्राप्त करना है और जिसके अंतर्गत समय, गति और थकान का अध्ययन किया जाता है, सांख्यिकी रीतियों के सफल प्रयोग से ही संभव है। चिकित्सा विज्ञान की दृष्टि से ये किस तरह से संभव है? देखिए, नवीन औषधियों की खोज, रोग के कारण एवं उनकी रोकथाम के उपाय आदि का सफल अध्ययन सांख्यिकी की रीति से ही किया गया है, ठीक है। समाज सुधार की दृष्टि से यह किस तरह से फायदेमंद है? तो सामाजिक व्यवस्था को चुनौती देने वाली भयंकर समस्या जैसे कि वेश्यावृत्ति, बाल अपराध, बेगारी, बाल विवाह आदि को सफल सांख्यिकी अध्ययन के आधार पर ही काफी सीमा तक दूर किया जा सकता है और समाज को सुधार की दिशा में बढ़ाया जा सकता है। अन्य क्षेत्र में सफलता की दृष्टि क्या है? तो अन्य सरकारी और गैर सरकारी विभागों में संख्या संबंधित अध्ययनों में, राजनीति के क्षेत्रों में, सामाजिक एवं आर्थिक सर्वेक्षणों में, विभिन्न अनुसंधान आदि में सांख्यिकी का अनुभव और ज्ञान प्राप्त सहायक होता है। परिसीमाएं, सांख्यिकी के निम्न सीमाएं पाई जाती है, उसका जो लिमिट है, जो लिमिटेशन है वो क्या है उसको देखते हैं। तो गुणात्मक तथ्यों का अध्ययन नहीं करता है, ये गुणात्मक तथ्यों का अध्ययन नहीं करता है, ये मात्र उन्हीं तथ्यों का विश्लेषण करता है जो संख्यात्मक रूप से व्यक्त होते हैं। गुणात्मक तत्व जैसे ईमानदारी, बुद्धिमान आदि का विश्लेषण इसके द्वारा नहीं होता। अगर जैसे कि देखिए ये एक तरह से कंप्यूटर हुआ है ना, मशीन हुआ है, क्या है, मशीन है। जैसे कि आपके सामने अगर कोई मतलब गरीब है ना, वो आपके सामने अगर गिरा गिरा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं कि अगर वो वो आपसे कुछ रुपया लिए उधार पाँच हज़ार, तो आप उससे क्या कर सकते हैं, चार हज़ार ले सकते हैं या पाँच हज़ार ब्याज छोड़ सकते हैं। परंतु ये जो मशीन है वो क्या ब्याज के साथ वो उसका गणना कर लेंगे, तो यही उसी में एवरेज में ये सब गरीब व्यक्ति क्या होता है, चला जाता है। तो वहाँ पर ये ये नहीं कर पाता है कि बेचारा ये ईमानदारी के कारण ऐसे हो चुका है, इसलिए इस बात समझ पा रहे हैं ना। तो ये सब इसमें अध्ययन नहीं हो पा रहा है, सो थोड़ा सा दिक्कत है, है ना, इसकी सीमा ये नहीं है, है ना। तो व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन नहीं करती है, यानी कि व्यक्तिगत जो भी है, पैसा कौड़ी चाहे कुछ भी हो, तो ये पर्सनली किसी का नहीं निकाल पाता है, क्योंकि आंकड़ा जो होता है एवरेज में निकाला जाता है, सभी का निकाला जाता है। बात समझ पा रहे हैं ना। तो इसकी सांख्यिकी मुख्यतः किसी समूह के व्यवहार या अध्ययन करती है, लेकिन उस समूह के विशेष की व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन नहीं करती है। केवल सामूहिक रूप में पाई जाने वाली समस्या का ही अध्ययन कौन करता है, सांख्यिकी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। सांख्यिकी समाधान प्रदान नहीं करती है। सांख्यिकी क्या है, समाधान प्रदान नहीं कर सकता, ये सिर्फ बता तो रहे कि ये सिर्फ अनुमान है, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट कभी भी नहीं हो सकता और नहीं होगा। बात समझ पा रहे हैं ना। तो इसीलिए ये इसको पॉइंट को ध्यान में रखने का यही तरीका है। सांख्यिकी समाधान का प्रदान नहीं करता है। सांख्यिकी का कार्य एक सतर्क प्रतियोगकर्ता की भांति समंकों का संकलन, प्रदर्शन तथा वर्णन करना होता है। सांख्यिकी समस्या के सही स्वरूप को प्रदर्शित तो अवश्य करती है, परंतु उसका समाधान नहीं कर सकता है। ये आपको मार्ग दिखाएगा कि यहाँ तक आप जा सकते हैं, ये करेक्ट नहीं बताएगा कि हाँ यहाँ पर आपको ये चीज परफेक्ट होगा ही। बात समझ पा रहे हैं ना। सांख्यिकी के निष्कर्ष मात्र औसतन सत्य होते हैं। क्या बताएं कि एवरेज सत्य होता है, औसतन, है ना। सांख्यिकी की एक परिसीमा यह है कि इसके निष्कर्ष पूर्णतः सत्य नहीं होते हैं, यह केवल दीर्घकाल में समूहों के संदर्भ में सत्य होते हैं। समूह के जो संदर्भ में जो एवरेज निकलेगा वो कहीं ना कहीं सही होगा। बात समझ पा रहे हैं ना। इसमें सांख्यिकी बात समझ रहा है? देखिए एवरेज का मतलब आपके पास सौ रुपया है ना, आ, किसी के पास जीरो रुपया, अगर इसका एवरेज निकाला जाए तो आप पता ही है कि दोनों को जोड़ करके दो से भाग करेंगे पचास पचास आएगा। अब देखिए जिसके पास जीरो है उसको भी हम पचास समझने लगे, जिसके पास सौ है उसको भी पचास समझने लगे। बात समझ रहे हैं ना? तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिस हो रहा है ना, तो ये एवरेज है, इसलिए आप इस पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं करना है, परंतु इसके बिना ज्ञान के आप कुछ कर भी नहीं सकते हैं। बात समझ पा रहे हैं ना? सांख्यिकी केवल सजातीय तत्वों का ही अध्ययन करती है। तो किसी घटना का सांख्यिकी के द्वारा अध्ययन तभी संभव है जब उसके संबंधित सभी समंक सजातीय है। भिन्न समंकों का विश्लेषण सांख्यिकी के अतिरिक्त अन्य विधियों के द्वारा ज्यादा अच्छी तरह से किया जा सकता है। सांख्यिकी का उपयोग प्रयोग व्यक्ति नहीं कर सकता, किसी अयोग्य व्यक्ति के द्वारा सांख्यिकी का प्रयोग से गलत व भ्रमपूर्ण निष्कर्ष निकलने की संभावना रहती है। यह मैं पहले ही बता चुका हूं। जिसके पास नॉलेज नहीं है, जिसके पास ज्ञान नहीं है, वही इसका अनुमान लगा भी नहीं सकता है। बात समझ पा रहे हैं ना? इसलिए उनसे ये कल्पना भी नहीं करनी है, है ना। सांख्यिकी का सही प्रयोग केवल इन्हीं इसकी विभिन्न रीतियों एवं सिद्धांतों के जानने वाला व्यक्ति ही कर सकता है। जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं, सांख्यिकी हर समस्या का सर्वश्रेष्ठ विश्लेषण नहीं करती है। यह किसी समस्या का विश्लेषण करने में समर्थ नहीं, समर्थ अनेक रीतियों में से एक है। कुछ समस्याओं का विश्लेषण सांख्यिकी के अतिरिक्त अन्य विधियों द्वारा ज्यादा अच्छी तरह से किया जा सकता है। अतः स्पष्ट है कि सांख्यिकी एक उपयोगी विज्ञान होने के साथ ही इसके अनेक परिसीमाएं भी है। सही निष्कर्षों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि सांख्यिकी के प्रयोग में पर्याप्त सावधानी रखी जाए, इस पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं किया जाए। बात समझ पा रहे हैं? इसलिए मैं आपको ये पूरी बहुत लंबा वीडियो भी हो चुका है, तो आप लोग इस पर अगर ध्यान देते हैं तो आप नहीं समझेंगे। इसलिए मैं आपको क्या करता हूं कि अपलोड ये जो भी है economics पेपर सेवन वो होता ही रहेगा। आपको क्या है कि आप इसको देखते रहेंगे और पढ़ते जरूर रहेंगे, क्योंकि पेपर जो है वो रद्द हो चुका है, अब वो उसका अगला एग्जाम में होगा तो वो पढ़ चुके हैं, तो अब इस पर ध्यान दीजिए और पेपर सेवन को कंप्लीट कीजिए, सेवन और एट को। क्लियर? फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.